नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Russia के फाइटर जेट बहुत ज़्यादा हम खरीदते हैं और Russia की खुद की बात की जाए तो उसका सबसे अगर केपेबल या फिर सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्ट हुआ है फाइटर जेट, उसका नाम है सुखोई SU-30। और ये फाइटर जेट दोस्तों भारत भी 250 की संख्या के अंदर जो कि SU-30 MKI version है इस्तेमाल करता है और इसके अंदर बहुत से डिज़ाइन भी चेंज किए गए हैं। और अगर हम अन्य देशों की बात करें तो तकरीबन 12 देशों को ये एक्सपोर्ट किया जा चुका है, जिसके अंदर चाइना, वियतनाम, मलेशिया, अल्जीरिया और वेनेजुएला शामिल है। और अब दोस्तों सुना है कि Russia भी इसको मॉडिफाई करेगा और अपग्रेड करेगा और इधर से हमारा भी प्लान है इसको अपग्रेड करने का। तो इसके अंदर क्या डिफरेंस है और Russia के क्या प्लान है, इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जो रशियन एयरफोर्स के पास SU-30 fighter jet का वर्जन है उसे SU-30 SM कहा जाता है और इसे सबसे पहले 2012 के अंदर फ्लाई किया गया था। उसके बाद रशियन मिलिट्री ने भी इसका ऑर्डर दिया और 116 फाइटर जेट के लिए इसका ऑर्डर दिया गया और Russia ने अब अनाउंस कर दिया है कि वह इस फाइटर जेट को अपग्रेड करेगा। दोस्तों इजवेस्तिया ये एक रशियन मीडिया आउटलेट है और इसने इसी वीक रिपोर्ट किया था कि SU-30 SM अब एक heavy air to surface missile हासिल करेगा। यानी कि दोस्तों इजवेस्तिया ने यह कहा था कि रशियन मिलिट्री का प्लान है SU-30 SM को मॉडिफाई करने का और उसके ऊपर KH-32 supersonic air to surface missile लगाने का। अगर हम KH-32 missile की बात करें तो माना जाता है कि इसकी रेंज 1000 किलोमीटर तक है और ये किसी भी शिप और ग्राउंड टारगेट के अगेंस्ट इस्तेमाल की जा सकती है। वहीं दो यूएस का ये मानना है कि KH-32 missile एक रडार गाइडेंस मिसाइल है और इसके द्वारा Russia उसके एयरक्राफ्ट कैरियर को भी टारगेट कर सकता है और वो भी डिफेंडिंग रेंज के अंदर रहते हुए, यानी कि दोस्तों जहां से फाइटर जेट को अटैक नहीं किया जा सकता वहीं से वह उनके एयरक्राफ्ट कैरियर पर अटैक कर सकता है। और दोस्तों KH-32 दोनों तरह के वारहेड लेके जा सकता है, न्यूक्लियर भी और कन्वेंशनल भी। और 2018 की न्यूक्लियर पोस्चर रिव्यू डॉक्यूमेंट जो कि यूएस डिपार्टमेंट ऑफ defence का डॉक्यूमेंट है, उसके अंदर KH-32 को न्यूक्लियर वेपन डिलीवरी सिस्टम माना गया है। अगर हम KH-32 की स्पीड के बारे में बात करें तो इसकी स्पीड साउंड की स्पीड से 3 गुना ज़्यादा है, लेकिन कुछ एक रशियन मीडिया आउटलेट का मानना है कि ये हाइपरसोनिक मिसाइल है, जिसका मतलब है इसकी स्पीड साउंड की स्पीड से 5 गुना ज़्यादा है। अगर इसके वेट की बात करें तो ये बहुत ही हैवी वेपन है, क्योंकि दोस्तों माना जाता है इसका वेट नियरली 6 टन है। और ये मिसाइल 2016 के अंदर ऑपरेशनल हुई थी, तब इसे Tu-22M3 bomber के द्वारा कैरी किया गया था।
और इजवेस्तिया ने यह भी बताया के एच थर्टी टू को S U thirty S M के बिल्कुल सेंटर के अंदर बॉडी के नीचे लगाया जाएगा। और दोस्तों वैसे भी किसी भी एयरक्राफ्ट जो अपना हैवीएस्ट वेपन कैरी करता है, चाहे वह फ्यूल टैंक ही क्यों ना हो, तो उसे बॉडी के बिल्कुल नीचे बीच के अंदर ही लगाया जाता है। और दोस्तों रशिया इसका उदाहरण पहले भी दे चुका है। उसने अपनी एक hypersonic air to surface weapon को एक स्मॉलर वॉर प्लेन के साथ में माउंट किया था और 2018 के अंदर उसने पहली बार किंजल मिसाइल को शो किया था, जिसकी रेंज 2000 किलोमीटर के करीब है और इसे इसने अपने हैवी फाइटर मिग 31 के साथ में माउंट किया था। तब भी इसने सेंटर के अंदर इस मिसाइल को इंटीग्रेट किया था और मिग 31 चूंकि एक एजिंग प्लेटफॉर्म है, इसे सबसे पहले 1980 के अंदर सर्विस में लाया गया था, तो इसलिए रशिया का इरादा हो सकता है कि आने वाले समय में वह SU-30 के साथ में इन मिसाइलों का इंटीग्रेशन करे। और दोस्तों इस के एच थर्टी टू मिसाइल का S U thirty S M के साथ में आना रशिया को एक बहुत बड़ा बूस्ट देगा, स्पेशली उसकी मिलिट्री ऑफेंसिव कैपेबिलिटीज के अंदर, क्योंकि यह एयरक्राफ्ट कैरियर को भी उड़ा सकती है। तो अब दोस्तों इसके इंडिया के लिए क्या मायने हैं, पहली बात आपको बता दें कि इंडिया ने भी अभी सुखोई 30 को मॉडिफाई किया था, स्पेशली दोस्तों ब्रह्मोस मिसाइल का परीक्षण करने के लिए, और एक या दो स्क्वाड्रन उसके साथ तैयार करने के लिए कह भी दिया गया है और आगे भी ब्रह्मोस का हाइपरसोनिक वर्जन का टेस्ट होना है। तो ऐसे में दोस्तों SU-30 ही वो प्लेटफॉर्म होगा जिसके ऊपर इसे लगाया जाएगा। निर्भया मिसाइल के लिए भी जो उसका एयर टू एयर वर्जन होगा या एयर टू ग्राउंड वर्जन होगा, उसके लिए भी यही एक प्लेटफॉर्म होगा। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात तो ये है कि सुखोई 30 हमारे पास रशिया से भी ज़्यादा है और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो लंबे सालों तक चल सकता है। इसके अंदर बहुत से चेंजेस किए जा सकते हैं। ये एक हैवी फाइटर है, तो हमने मॉडिफिकेशन तो ऑलरेडी कर ही लिया है, और वो भी जो अब जब हमने रशिया से बात की थी, रशिया ने हमें ऑफर किया था इसके साथ ब्रह्मोस को इंटीग्रेट करने का, लेकिन वो बहुत ज़्यादा महंगा था और हमने फिर खुद ही फैसला किया कि इसको हम इंटीग्रेट करेंगे और उससे दसवें कोस्ट के अंदर हमने ये करके दिखा दिया। तो अब ये हमारे हाथ में है कि हम इसके साथ जैसा मर्जी कर सकें और हमें इसके लिए रशिया से इजाज़त लेने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसे लाइसेंस प्रोड्यूस किया है हमने खुद ने यहीं पे, तो सारी डील उस तरह की हो चुकी है। अब दोस्तों जो Super Sukhoi बनाने के इंडिया के प्लान है, वो प्लान पूरी तरह से इंडिजिनस होंगे, यानी उसके अंदर चाहे ए ई एस ए रडार या, या उसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सूट या फिर अन्य किसी चीज़ की बात करें तो सारे लोकली बने होंगे, ये तय है। और उसके साथ में मॉडिफिकेशन के साथ इसके अंदर मिसाइल का लगाना, और चूंकि हम भी हाइपरसोनिक मिसाइल के ऊपर काम कर रहे हैं तो भविष्य में वो हाइपरसोनिक मिसाइल भी इसी के ऊपर लगेगी। तो ऐसे में दोस्तों उस समय ये जरूर हो सकता है कि हमारा S U thirty M K I Russia से भी बेटर हो जाए। और आप ये मान के चलिए आज भी सुखोई 30 का अगर कोई वर्जन सबसे ज़्यादा बेटर है तो वो इंडिया का ही है, चाहे उसके साथ में रशिया का या फिर चाइना का कंपेयर किया जाए, क्योंकि इंडिया अपने हिसाब से ही स्पेसिफिकेशन करवाता है जैसा उसने राफेल के अंदर किया है।
तो दोस्तों, Russia को ये अगर खासियत मिली है तो ये अच्छी बात है, हम उन्हें बधाई देना चाहेंगे। लेकिन भविष्य में ये मिसाइल भी हमें मिल सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि Russia हमें इसके लिए मना नहीं करेगा। धन्यवाद, जय हिंद।